Assalamu alaikum students, I am Natasha, your biology teacher. Today we are going to discuss about the nucleus, and nucleus is included in the cell organelles. पहले जो हम टॉपिक्स पढ़ रहे थे वो इंक्लूड थे सेल स्ट्रक्चर्स में, और अब ऑनवर्ड जो भी हम टॉपिक पढ़ेंगे वो सेलुलर ऑर्गेनेलिज में शामिल होंगे। और इसमें सबसे पहली चीज़ जो हमने पढ़नी है वो है nucleus. Nucleus को पढ़ने से पहले सेल का जनरल स्ट्रक्चर अपने माइंड में सेट कर लें। सेल के जनरल स्ट्रक्चर में हम कई बार पढ़ चुके हैं, central portion is known as nucleus, उसके बाहर एक फ्लूइड है जिसको साइटोप्लाज्म कहते हैं, और साइटोप्लाज्म की आउटर मेम्ब्रेन है सेल मेम्ब्रेन या plasma membrane. This is nucleus and this is cytoplasm and the outer structure of cell is plasma membrane. आज जो हमने डिस्कस करना है वो हमारा ये सेंट्रल पोर्शन होगा, ये वाला पोर्शन जिसको हम nucleus कहते हैं। इसके बारे में हमने पढ़ना है और nucleus का स्ट्रक्चर देखना है। अब जो मैं स्ट्रक्चर ड्रॉ करूंगी वो सेल का स्ट्रक्चर नहीं होगा, वो सिर्फ इसके सेंट्रल पोर्शन nucleus का स्ट्रक्चर होगा। तो सबसे पहले हम nucleus के बारे में देखते हैं कि ये कहाँ पे पाया जाता है, किस किन ऑर्गेनिज्म में होता है। जैसे हमने बाकी ऑर्गेनेलिज के बारे में पढ़ा था कि ये प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनेलिज हैं या eukaryotic ऑर्गेनेलिज हैं, उसी तरह आज हम nucleus के बारे में पढ़ेंगे। तो ये prokaryotes और eukaryotes का difference भी है। और सबसे पहली बात हमने इसके बारे में बात ये याद करनी है कि prokaryotes में प्रोमिनेंट nucleus नहीं होता। हम ये कह सकते हैं कि प्रोमिनेंट nucleus, प्रोमिनेंट यानी वाज़िया, वाज़िया यानी विद nuclear envelop. वो मैं आपको बताती हूँ nuclear envelop क्या है। अब प्रोमिनेंट nucleus अकर्स इन या प्रेजेंट इन eukaryotes. Eukaryotes हम कहते ही उनको हैं जिनके अंदर प्रोमिनेंट nucleus मौजूद होता है। हम eukaryotes की डेफिनेशन यूँ करते हैं, eukaryotic organism are the are the organism which have true nucleus, which have prominent nucleus. तो यहाँ पे भी हमने यही बात की है कि ये प्रोमिनेंट nucleus eukaryotes में प्रेजेंट होता है। उसके बाद अगली बात हमने ऑर्गेनिजम्स के नेम्स देखने हैं, किन के अंदर nucleus किस तरह का होता है। तो अगर सेल का जनरल स्ट्रक्चर देखा जाए, सेल के स्ट्रक्चर के अंदर छोटे छोटे वैक्यूल्स होते हैं। यहाँ मैं आपको ड्रॉ करके दिखाती हूँ। एक साइड पे एनिमल सेल और एक साइड पे plant cell. This is animal cell and on this side there is plant cell. तो अगर एनिमल सेल और प्लांट सेल को देखा जाए, सिर्फ जनरली मैं आपको बताने लगी हूँ, कंप्लीट इसका डिटेल स्ट्रक्चर जो है वो मैं यहाँ पे ड्रॉ नहीं करूँगी। तो एनिमल सेल में in the centre there is a prominent nucleus, और यहाँ पे सेल के अंदर छोटे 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 वैक्यूल्स होते हैं। इसी तरह प्लांट सेल को, प्लांट सेल अक्सर जब ड्रॉ किया जाता है उसको रेक्टेंगुलर शेप में ड्रॉ किया जाता है। आपकी बुक में भी रेक्टेंगुलर शेप में ही बना हुआ है। जब एक plant cell, new born plant cell यानी बेबी प्लांट जब वो है, तब उसके सेंटर में nucleus होता है और छोटे छोटे वैक्यूल सेल के अंदर पाए जाते हैं। क्योंकि एनिमल्स के अंदर एक्सक्रीटरी सिस्टम और बाकी सारे सिस्टम अच्छी तरह से डेवलप हुए होते हैं, जबकि प्लांट सेल में organ system level less complex है। ये हमने फर्स्ट चैप्टर में भी पढ़ा है। लेस कॉम्प्लेक्स यानी इसके अंदर एक्सक्रीटरी सिस्टम प्रॉपर मौजूद नहीं है, तो इसके जो वेस्ट प्रोडक्ट्स हैं वो वैक्यूल्स के अंदर स्टोर होते हैं। होता क्या है, जैसे जैसे प्लांट सेल मैच्योर होता है वो वाटर को एब्जॉर्ब करता है और वेस्ट मटेरियल्स भी उसमें ज़्यादा होने लग जाते हैं। तो ये सारे के सारे छोटे छोटे वैक्यूल्स मिल के एक लार्ज वैक्यूल बना देते हैं, लार्ज वैक्यूल बना देते हैं और इसके अंदर वेस्ट मटेरियल स्टोर होना शुरू हो जाते हैं। और आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे प्लांट का सेल प्लांट का साइज़ बड़ा होता है, इस वैक्यूल का साइज़ भी बड़ा होता है और एक पॉइंट आता है कि ये वैक्यूल इस इतना बड़ा हो जाता है। इतना बड़ा होने के बाद ये nucleus को पुश करना शुरू कर देता है, nucleus को पुश करता है और एट the end एक टाइम ऐसा आएगा जब nucleus बिल्कुल साइड पे चला जाएगा और वैक्यूल इसको पुश करते हुए सारी की सारी जगह ले लेता है। तो हम कहेंगे in mature plant there is a large central vacuole in the centre, के सेंटर में इसमें वैक्यूल होता है प्लांट्स में और nucleus is pushed to the side, ये nucleus बिल्कुल साइड पे चला जाता है, ये ये इसमें nucleus है। और in animal cell nucleus is present in the centre. ये प्लांट और एनिमल सेल में difference है। इसको हम ये कहेंगे, इसको यूँ एक्सप्लेन किया जा सकता है कि दोनों को अलग अलग हम डिस्कस करेंगे। In animals in animal cell there is uh, sorry the nucleus is present in the centre. जैसे आप इस डायग्राम में देख सकते हैं, ये सेंटर में इसके nucleus प्रेजेंट है। और दूसरी बात, यही हम प्लांट्स के बारे में बात करें, इन प्लांट सेल्स या in case of plant cell due to formation of large central vacuole, ये जो इसमें सेंट्रल वैक्यूल बड़ा बन जाता है, इस वैक्यूल की वजह से the nucleus is pushed to the side, के इस लार्ज सेंट्रल वैक्यूल की वजह से nucleus साइड पे पुश कर दिया जाता है। तो अब अगर हम nucleus के स्ट्रक्चर को देख लें कि इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, कौन कौन सी चीज़ें हैं इसमें, तो सबसे पहले nucleus के बाहर, जैसे सेल के बाहर एक मेम्ब्रेन है। एनवेलप किसे कहते हैं स्टूडेंट्स? एनवेलप का मतलब होता है कवरिंग। जिस तरह सेल के बाहर एक कवरिंग है जिसको हम प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहते हैं, इसी तरह nucleus की आउटर कवरिंग है जिसे हम nuclear envelop कहते हैं। और nuclear हमने हर चीज़ के बारे में पढ़ा है कि इसमें सिंगल मेम्ब्रेन है या डबल मेम्ब्रेन है। तो यहाँ पे हम बात करेंगे nucleus is bounded by a double membrane, इसके बाहर डबल मेम्ब्रेन है, डबल मेम्ब्रेन बाउंडेड स्ट्रक्चर है ये। उस डबल मेम्ब्रेन को हम कहते हैं nuclear envelope, called nuclear envelope, यानी nucleus का कवर, nucleus की कवरिंग। ये nuclear envelop के बारे में आपने अच्छे से याद करना है। The nucleus is bounded by double membrane that is known as nuclear envelope. अगर अगर अब nuclear envelop का स्ट्रक्चर देखा जाए, जैसे हमने प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बारे में पढ़ा था कि ये सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन है, nucleus का स्ट्रक्चर भी इसी तरह है कि nucleus के बाहर एक मेम्ब्रेन है जिसमें ये छोटे छोटे पोर्स हैं।
ये डबल मेम्ब्रेन है और इन पोर्स की वजह से ये सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के तौर पे एक्ट करती है। पहले मैं जनरली आपको डायग्राम में इसको समझा देती हूँ। nucleus के बाहर एक ये कवरिंग है, इस कवरिंग को हम नाम देते हैं nuclear envelop, यानी nucleus की मेम्ब्रेन, nucleus की कवरिंग। उसके बाद nucleus nuclear envelop के सेंटर में अगर देखा जाए तो इसमें दो चीज़ें हैं। सबसे पहले इसकी जो मेन है, इसमें जो ये फ्लूइड है, इस फ्लूइड को हम nucleoplasm कहते हैं। nucleoplasm nucleoplasm दो चीज़ों पे मुश्तमिल है। इसके अंदर थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स हैं या वो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर chromosome की फॉर्म में अरेंज हुए हुए हैं, इस तरह किसी भी फॉर्म में ये वो पाए जा रहे हैं इसके अंदर। ये मैं आपको बाद में एक्सप्लेन करती हूँ। लेकिन इसमें ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर chromosomes हैं और सेंटर में इसके न्यूक्लियोलस है, डार्क स्पॉट है ये, जिसको हम न्यूक्लियोलस कहते हैं। एक सेंट्रल पोर्शन न्यूक्लियोलस या nucleoli, इसको अगर ज़्यादा हो तो nucleoli. और ये जो इसमें स्ट्रक्चर हैं इनको chromosomes कहा जाता है, जो chromatin की फॉर्म में अरेंज हैं। chromatin अगर इस फॉर्म में चले जाएं तो ये chromosome कहलाएगा, chromosomes. इसको हर चीज़ को मैं आपको एक्सप्लेन करके बताती हूँ। सबसे पहले हमने डबल मेम्ब्रेन nuclear envelop की बात की है। nuclear envelop में हमने मैंने आपको बताया है कि जिस तरह सेल की मेम्ब्रेन, प्लाज्मा मेम्ब्रेन में पोर्स होते हैं, इसी तरह nuclear envelope is bounded by membrane that contain pores. हम ये कहेंगे nuclear envelope contains small pores due to which it act as semi permeable membrane. Semi permeable का मतलब मैं आपको बहुत अच्छे से समझा चुकी हूँ। सेमी परमिएबल मीन्स कि ये कुछ मॉलिक्यूल्स को गुजरने देती है और कुछ मॉलिक्यूल्स को अपने अंदर से गुजरने नहीं देती। अब सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन के अंदर की बात की जाए, मैंने आपको बताया है कि nuclear envelop के अंदर एक फ्लूइड है, उस फ्लूइड को हम नाम देते हैं nucleoplasm का।
तो अब हमने उस nucleoplasm के बारे में पढ़ना है। हम ये कहेंगे nuclear inside nuclear envelope there is a fluid inside nuclear membrane भी कह सकते हैं, nuclear envelop भी कह सकते हैं। Inside nuclear envelope there is a fluid known as nucleoplasm. Nucleoplasm एक ग्रेनुलर फ्लूइड है। ग्रेनुलर मीन दानेदार, भुरभुरा सा। फ्लूइड लिक्विड को कहते हैं। इस ग्रेनुलर फ्लूइड में दो चीज़ें हैं, it contains nucleoli nucleoli और अगर ये सिंगल हो तो इसको हम कहेंगे न्यूक्लियोलस। इसी तरह इसमें दूसरी चीज़ है chromosomes. इनको वन बाय वन डिस्कस करते हैं कि chromosomes क्या हैं और nucleoli क्या हैं। तो nucleoli या फिर अगर ज़्यादा हो तो न्यूक्लियोलस। तो न्यूक्लियोलस न्यूक्लियोलस एक डार्क स्पॉट है तकरीबन nucleus के सेंटर में। डार्क स्पॉट है nucleus के सेंटर में और फंक्शन इसका क्या है? In the nucleolus ribosomal R N A. R N A की थ्री फॉर्म्स होती हैं, ribosomal R N A, transfer R N A और मैसेंजर आरएनए। यहाँ हम कहेंगे राइबोसोमल आरएनए असेंबल्ड यानी इकट्ठे होते हैं एंड फॉर्म ribosome. और ये क्वेश्चन भी आता है कि राइबोसोम कहाँ पे बनते हैं, तो इसमें अक्सर स्टूडेंट्स जो हैं वो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पे क्लिक कर देते हैं, हालांकि इस, इसका आंसर आएगा ribosomes are assembled, ribosome are formed in the nucleolus of the nucleus. अब अगर chromosome की बात की जाए तो chromosome न्यूक्लियोलस के अंदर, सॉरी nucleus के अंदर chromatin की फॉर्म में मौजूद है। nucleus के अंदर chromatin की फॉर्म में मौजूद हैं, लेकिन ये chromatin की फॉर्म में कब मौजूद हैं? जब सेल नॉन डिवाइडिंग स्टेज में है।
एक दफ़ा मैं इसको क्लियर आपको करती हूँ। अभी chromosomes के बारे में हमने देखना है। chromosome हमें जब सेल नॉन डिवाइडिंग फेज में है, जब वो डिवाइड नहीं हो रहा, तब जैसे धागों का एक गुच्छा उस तरह से ये नज़र आता है। Non dividing stage of cell में chromosomes appears as chromatin. Chromatin उस धागानुमा साख्तों को कहते हैं जो गुच्छे की फॉर्म में हमें नज़र आएंगी। लेकिन ये आपने बहुत अच्छे से एमसीक्यूज याद करना है। जब सेल की डिवाइडिंग फेज है या डिवाइडिंग स्टेज है, जब सेल डिवाइड हो रहा है, इस डिवाइडिंग स्टेज को हम interphase भी कहते हैं। दोनों तरह से एमसीक्यूज आ सकता है, interphase का ऑप्शन भी हो सकता है और डिवाइडिंग स्टेज का ऑप्शन भी हो सकता है और बोथ का ऑप्शन भी हो सकता है। तो आपने बहुत ध्यान से इसको देखना है। डिवाइडिंग फेज और interphase एक ही चीज़ है, और ड्यूरिंग डिवाइडिंग फेज या interphase, sorry non dividing phase जो है वो interphase है। Non dividing phase that is known as interphase. During interphase or non-dividing phase, cell is uh, chromosomes are appeared as chromatin, और जब डिवाइडिंग फेज है तब ही chromosome हमें विजिबल नज़र आते हैं। विजिबल वो हमें किस फॉर्म में नज़र आते हैं? chromosome का एक स्ट्रक्चर है जो मैंने आपको ऊपर डायग्राम में बना के दिखाया है। ये इसमें ये जो सेंट्रल पॉइंट है ये आपकी बुक में अभी मेंशन नहीं है, लेकिन आगे जाके आप पढ़ेंगे। इस सेंट्रल पॉइंट को सेंट्रोमियर कहते हैं और ये जो इसके आर्म्स हैं, इन आर्म्स को हम कहते हैं क्रोमाटिड्स। क्या कहते हैं? क्रोमाटिड्स। ये chromosome का स्ट्रक्चर है। क्रोमाटिड्स जो हैं वो सेंट्रोमियर वाले पॉइंट पे एक दूसरे से अटैच हुए होते हैं और डिवाइडिंग फेज में हमें chromosome विजिबल नज़र आते हैं क्रोम सेंट्रोमियर और क्रोमाटिड्स की फॉर्म में। और स्टूडेंट्स, chromosomes बने किस चीज़ से होते हैं? They are made up of D N A and protein. Chromosomes are composed of D N A and proteins. ये इनकी कंपोजिशन है। They are made up of D N A and protein. और स्टार्ट में मैंने आपको बिल्कुल इस टॉपिक के स्टार्ट पे हमने पढ़ा था prominent nucleus present in eukaryotes. इसका क्या मतलब है कि सिर्फ प्रोमिनेंट nucleus मींस कि इसमें nucleus का जेनेटिक मटेरियल यानी chromosome है, या अगर nuclear envelop है, nucleoplasm है, ये सारी चीज़ें इसमें मौजूद हैं। सॉरी, nuclear envelop नहीं, तमाम चीज़ें इसमें मौजूद होंगी सिवाय nuclear envelop के। और इसमें nuclear envelop नहीं है तो इनके जो chromosome हैं वो सेल के सेंटर में, जिस तरह ये nucleus सेल के सेंटर में मौजूद है, यहाँ पे इसमें chromosomes वगैरह इसके मौजूद होंगे। और इसमें एक और difference है prokaryotes और eukaryotes में कि eukaryotes के जो chromosome of eukaryotes are made up of D N A and protein, जबकि जो prokaryotes के chromosome हैं, prokaryotes के chromosome are made up of only D N A. ये chromosomes में difference है और एंड पे ये difference हम अलग से भी पढ़ लेंगे। उम्मीद है आज के लेक्चर की आपको समझ आ गई होगी। अगर किसी को कोई पॉइंट समझ नहीं आया तो आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं, मैं आपको दोबारा से वो पॉइंट क्लियर कर दूंगी। स्टे ट्यून्ड, अल्लाह हाफिज़।